सुनिल बाबू, ख्या हुआ, परिशान लग रहे हैं? हाँ बाई, बाइक ने नाग में दम का रखा है ओईल नहीं डाला होगा अले रोज पेट्रोल डलवाता हूँ, अभी पी टंकी फूल है मैं पेट्रोल की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं ओईल चेंज की बात कर रहा हूँ यहाँ आईए ओईल चेंज? हाँ, सुनिल बाबू, जैसे खून के बिना शरी नहीं, वैसे ही ओईल के बिना इंजन नहीं इसमें ओईल तो ना के बराबर है तो पहले हम सक्षन से निकालेंगे इसका पुराना ओईल वैसे सुनिल बाबू, कब डलवाया था ओईल? पता नहीं, इसकी तरफ तो कभी ध्यानी नहीं दिया अपना ख्याल रोजा ना, बाइक बोले तो भूल जाना समय पे अगर ओईल चेंज नहीं किया गया तो बाइक का निकल जाएगा दम और ना देखेगा फिर पांच का दम बाच का दम? ये क्या है? बताता हूँ, लेकिन आप अपनी बाइक को साइकल मत बनाओ और मैक 40 इंजन ओल डलवाओ और ये होगा आपकी आखों के सामने और आपको मिलेगा जेनुएन प्रोडाक्ट बस पांच मिनट का काम है, तब तक आपको पांच का दम भी बता देता हूँ पहला फाइदा मैक 40 इंजन हमेशा स्वच रहेगा दूसरा फाइदा, इंजन की लाइफ बढ़ेगी दीसरा फाइदा, बाइक मखन जैची स्मूज चलेगी चौर्था फाइदा, आपको मिलेगा बेटर माइलेच और पाचवा फाइदा, इंजन का परफॉर्मेंस बहतरीन होगा ये है मैक 40 इंजन ओयल का पाच का दम अब मेरी बाइक रहे कि फिट, हर दम तीन महीरे बाद अपनी बाइक का ओयल चेक करने के लिए यहाँ या किसी भी मैक ट्विक क्योस पर जाना मत भूलना